हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार, स्वागत है आप सबका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं कक्षा दसवीं की परीक्षा के लिए। आप देख सकते हैं हाई स्कूल सर्टिफिकेट परीक्षा नियमित और स्वाध्यायी, मतलब प्राइवेट और जो स्टूडेंट नियमित हैं, रेगुलर हैं, उन दोनों के लिए ही परीक्षा कार्यक्रम परीक्षा वर्ष 2021 2021 की परीक्षा के लिए, बोर्ड परीक्षा के लिए जो time table है वो हम इस वीडियो में लेकर आए हैं। कई स्टूडेंट कमेंट करते थे कि बोर्ड परीक्षा का कार्यक्रम, मतलब जो आपका time table है उसको भी डाल दीजिए, तो हम आज लेकर आए हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि सभी को आपको ध्यान में रखकर करना है। इसमें आप देख सकते हैं कि जो समय है इसमें आठ बजे से ग्यारह बजे तक रहेगा, क्योंकि ये सही भी है सुबह से, क्योंकि जो अप्रैल में होगा तो काफ़ी गर्मी की वजह से ये सुबह से सही रहेगा, आठ बजे से ग्यारह बजे का समय, time eight A M to eleven noon, ठीक है। और ये आपकी शुरुआती दिनांक कौन सी है? दिनांक तीस चार दो हज़ार इक्कीस, यानी तीस अप्रैल से ये पेपर शुरू हो रहे हैं। और जो पेपर है, फर्स्ट पेपर आपका है हिंदी विशिष्ट का है, फर्स्ट लैंग्वेज होती है जो स्पेशल हिंदी, और द्वितीय भाषा, तृतीय भाषा सामान्य हिंदी, सेकंड थर्ड लैंग्वेज जो होती है उसका है, ठीक है। तो इसमें आपका जो भी विषय है उसके हिसाब से आप देख लीजिए और उसके अनुसार आप तैयारी कीजिए कि इस तारीख को कौन सा पेपर है। उसके बाद दूसरा देखते हैं शनिवार के दिन, शनिवार के दिन एक पाँच दो हज़ार इक्कीस, यानी एक तारीख को, एक मई को आपका एन एस क्यू एफ, जो N S Q F national skill qualification framework के समस्त विषय, I T security जो विषय होते हैं उनका इसमें पेपर है, ठीक है, इस तारीख को। और सोमवार को आप देख सकते हैं, सोमवार जो तीन मई को सामाजिक विज्ञान सोशल साइंस का पेपर है, ठीक है, सोशल साइंस का पेपर किस कौन सी तारीख को है, तीन मई को। चार मई को विशिष्ट भाषा उर्दू फर्स्ट लैंग्वेज होती है जो, तृतीय भाषा सामान्य उर्दू, थर्ड लैंग्वेज जनरल उर्दू, इस प्रकार से इसका होगा। उसके बाद जो अगला है पाँच पाँच दो हज़ार इक्कीस, यानी पाँच मई, पाँच मई को विशिष्ट भाषा संस्कृत फर्स्ट लैंग्वेज, ठीक है, और इस प्रकार से आपका जो भी है आप उसको देख लीजिए। उसके बाद देखते हैं हम छः मई को, छः मई को मराठी, गुजराती, पंजाबी, सिंधु, यदि आपकी कोई भी लैंग्वेज है ये तो इनके आपके पेपर होंगे, यदि नहीं है तो नहीं होंगे, ठीक है। आपके जो जो सब्जेक्ट हैं उसके अनुसार आप देख लीजिए और इसको अलग से नोट कर लीजिए आप अपने अनुसार, जो जो आपके सब्जेक्ट हैं उसको। जैसे आठ तारीख को आपका विज्ञान का है, साइंस का पेपर है, तो साइंस को आप लिख लीजिए और आठ तारीख लिख लीजिए, दिन लिख लीजिए, ठीक है। उसके बाद देखते हैं मंगलवार के दिन ये विशिष्ट भाषा अंग्रेजी, ठीक है, स्पेशल इंग्लिश का है, और यहाँ पर द्वितीय भाषा सामान्य अंग्रेजी, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका सामान्य अंग्रेजी का भी है। और मैथमेटिक्स का पेपर है आपको लास्ट में, सबसे बाद में, यानी पंद्रह मई को। तो निर्देश यहाँ पर आप पढ़ लीजिए, यहाँ पर जो निर्देश दिए गए हैं कि आपको कितने बजे वहाँ पर पहुँचना है परीक्षा केंद्र पर।
यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले में लिखा है सर्व संबंधित इस कार्यक्रम को कृपया भली भांति नोट कर लें। परीक्षा काल में शासन द्वारा यदि कोई सार्वजनिक अथवा स्थानीय अवकाश घोषित किया जाता है तो सभी परीक्षाएं यथावत कार्यक्रम अनुसार संपन्न होंगी। दूसरा है नियमित परीक्षार्थियों की प्रायोगिक परीक्षाएं उनके विद्यालय में एवं स्वाध्यायी छात्रों की प्रायोगिक परीक्षाएं उन्हें आवंटित परीक्षा केंद्र पर संचालित की जाएंगी। तो ये प्रायोगिक परीक्षाओं को इसमें कुछ दिया गया है। उसके बाद थर्ड है परीक्षा केंद्र पर समस्त परीक्षार्थियों को परीक्षा काल में प्रातः साढ़े सात बजे यानी सात बज के तीस मिनट पर आपको उपस्थित होना अनिवार्य है। परीक्षा कक्ष में प्रातः सात बज के पैंतालीस मिनट पर आपको प्रवेश करना है, उसके बाद आपको प्रवेश नहीं दिया जाएगा। ये सब आप कुछ पढ़ लीजिए, यहाँ पर कुछ निर्देश अनुसार दिए गए हैं। तो इस प्रकार से आपका परीक्षा कार्यक्रम है और ये इस अनुसार आपकी परीक्षा होगी। तो कई स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि ये परीक्षा कार्यक्रम डाल दीजिए, तो इसी के अनुसार हमने डाल दिया है। आप देख लीजिए और अपने अनुसार नोट कर लीजिए जो विषय आपके हैं। Thanks for watching. यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए मिलने वाले हैं। प्री बोर्ड और प्री वार्षिक जो भी परीक्षा होती है दसवीं के लिए तो प्री बोर्ड होती है, तो प्री बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और वार्षिक परीक्षा जो आपकी है बोर्ड परीक्षा, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट मॉडल पेपर आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। Thanks for watching. दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना ताकि उन्हें भी ये पता चल जाए। Thanks for watching.